Hello friends, welcome to our YouTube channel Brain4Code Learning. तो आज का जो हमारा टॉपिक है iOS app development के अंदर वो है किस तरीके से हमने जेसन फाइल जो कि हमारी ऑनलाइन किसी वेब सर्वर के ऊपर पड़ी हुई है, वहाँ से हमने उस जेसन फाइल को असेस करना है और उसमें जो डेटा है उसको इंटरप्रेट करना है और उसको डिस्प्ले करवाना है अपनी iOS app के अंदर। तो ये काफ़ी इम्पोर्टेंट एग्जांपल है क्योंकि मोस्टली iOS applications के अंदर जो डेटा हम असेस करने की कोशिश करते हैं वो बेसिकली या तो एपीआई के थ्रू हमें अवेलेबल होता है वेब सर्वर से या फिर जेसन फाइल के थ्रू। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि जेसन फाइल बेसिकली है क्या। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा दूं कि ये जो मेरे पास ब्राउज़र के अंदर यूआरएल मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है tools dot learning container dot com slash डालने के बाद sample hyphen JSON dot JSON. JSON file की जो एक्सटेंशन है वो बेसिकली डॉट जेसन ही है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं किस तरीके से जेसन फाइल के अंदर जो डेटा है वो इस फॉर्मेट के अंदर स्टोर्ड है। जैसे किसी पर्सन का फर्स्ट नेम है वो राजेश है और लास्ट नेम जो है वो कुमार है, जो जेंडर है वो मैन है और जो एज है वो 24 एड्रेस। इस तरीके से डेटा जो है वो स्टोर किया हुआ है जेसन फाइल के अंदर। अगर आपको जेसन फाइल के बारे में ज़्यादा नॉलेज नहीं है तो सिंपली आप कह सकते हो कि डेटा को अगर आप स्टोर स्टोर करना चाहते हो तो आप जेसन फाइल को यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मेरे पास सबसे सिंपल फॉर्मेट है जेसन का, जिसमें मैंने किसी पर्सन का फर्स्ट नेम और उसका जो जेंडर है वो मैंने किस तरीके से सेव किया है। तो यहाँ पे अब दूसरी बात निकल के आती है आती है कि जेसन जो है वो उसका जो फुल फॉर्म है वो क्या है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं जेसन की जो फुल फॉर्म है वो है जावास्क्रिप्ट ऑब्जेक्ट नोटेशन। और जो जेसन है वो एक लाइट वेट फॉर्मेट है डेटा को स्टोर करने के लिए और डेटा को ट्रांसपोर्ट करने के लिए। कहने का मतलब अगर आप सर्वर से क्लाइंट को कोई डेटा भेजना चाहते हैं, कहने का मतलब कि क्लाइंट के मोबाइल के अंदर iOS app इंस्टॉल्ड है और डेटा जो है वो किसी वेब सर्वर के ऊपर पड़ा हुआ है, तो आप उनके बीच में जो कम्युनिकेशन है डेटा की वो जेसन फाइल के थ्रू करवा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिंक दे दिया है जेसन का, सिंपल यहाँ पे लिंक है, ये आप अपनी ऐप को इम्प्लीमेंट करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास ये देख रहे हैं एक लाइव रनिंग एग्जांपल है iOS सिमुलेटर के अंदर, आईफोन सिमुलेटर के अंदर। जो भी यहाँ पे डेटा मेरे पास जेसन फाइल के अंदर पड़ा हुआ है उसको मैंने असेस किया है और उसको मैंने डिस्प्ले करवाया है iOS app के अंदर।
आगे चल के हम काफ़ी सारी जो एग्जांपल्स हैं वो क्रिएट करेंगे, जैसे कोविड के बारे में उसका जो डेटा, लाइव डेटा है वो कैसे आपने कैप्चर करवाना है iOS ऐप के अंदर, ताकि आपकी जो एप्लीकेशन है वो रेगुलरली कोविड की जो लेटेस्ट अपडेट्स हैं, कितने इन्फेक्टेड हैं, कितने आ, सही हो गए पर्सन्स, वो सारे डेटा जो है आप जेसन फाइल के थ्रू जो है वेब एपीआई के थ्रू जो है वो असेस कर सकते हैं। तो चलिए आज की एग्जांपल हमने डेवलप कैसे करनी है वो आज सीखेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे जो मेरा XCode है उसका जो प्रोजेक्ट है मैं क्लोज कर देता हूँ। एक नए प्रोजेक्ट के साथ शुरुआत करेंगे। इसको मैं क्लोज कर दिया है। अब हमने न्यू के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से सिलेक्ट करना है प्रोजेक्ट। तो सबसे पहला जो काम है वो है हमने सिंगल व्यू ऐप को क्रिएट करना है। तो यहाँ पे मैं जो प्रोडक्ट का नेम है वो प्रोवाइड कर देता हूँ, जेसन एग्जाम्पल इन स्विफ्ट। तो चलिए अब हमने जो लैंग्वेज यूज़ करनी है वो करनी है स्विफ्ट। अब मैं इसको नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करूँगा। अब हमने एक फोल्डर क्रिएट करना है ताकि हम उसका सारा जो प्रोजेक्ट का सोर्स कोड है इस फोल्डर के अंदर सेव करवा पाएँ। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ जेसन एग्जाम्पल इन स्विफ्ट। तो इसको क्रिएट कर देते हैं। अब हम क्रिएट के ऊपर क्लिक, क्लिक करेंगे। फ्रेंड्स स्टूडेंट, यहाँ पे मेरा जो प्रोजेक्ट है वो प्रॉपरली जो है वो क्रिएट हो चुका है। अगर मैं आपको बिल्ड सेटिंग के अंदर दिखाऊं तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मैंने जो वर्जन यूज़ किया है स्विफ्ट का वो है 5, और जो XCode का मेरे पास वर्जन है वो है 10.2.1, और जो लैपटॉप है मेरे पास वो है मैकबुक एयर। तो चलिए सबसे पहला काम जो है वो है हमने मेन डॉट स्टोरी बोर्ड के अंदर जो अपना ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है वो क्रिएट करना है। तो वो काफ़ी ईजी है। सबसे पहले लाइब्रेरी के अंदर जाएंगे और एक लेबल को ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे अपने स्टोरी बोर्ड के ऊपर। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ online access data from JSON. तो चलिए इसको हम यहाँ पे सेंटर में कर देते हैं। अब हमने इसका जो फॉन्ट है वो इंक्रीज करना है, तो उसके लिए एट्रीब्यूट इंस्पेक्टर में जाएंगे और यहाँ से इसका जो फॉन्ट है वो इंक्रीज कर देते हैं। अब हमने इसकी जो है कंस्ट्रेंट्स जो हैं वो सेट करने हैं। तो चलिए यहाँ पे कंस्ट्रेंट्स जो हैं वो सेट कर देते हैं। और अब हमने जो है यहाँ पे और भी लेबल्स यूज़ करने हैं ताकि हम डेटा को जो है प्रॉपरली डिस्प्ले करवा पाएँ जो भी हमारे पास जेसन से अवेलेबल होगा। तो यहाँ पे सबसे पहले लिख देते हैं फर्स्ट नेम, और इसको मैं थोड़ा सा इसका जो फॉन्ट है वो इंक्रीज कर देता हूँ। अब हमने कमांड डी के थ्रू जो है इसकी जो कॉपी है वो क्रिएट कर लेनी है। तो चलिए कमांड डी के थ्रू एक और कॉपी क्रिएट कर देते हैं, फिर से कमांड डी के थ्रू। तो इस तरीके से आपने जो लेबल का जो आ, आ, यहाँ पे स्टैक है वो तैयार करना है। तो चलिए एक और कर देते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे मैंने इस तरीके से जो लेबल है वो कॉपी पेस्ट कर दिए हैं। दूसरा जो लेबल होगा हमारे पास वो होगा लास्ट नेम, इसी तरीके से हमने यहाँ पे एज को डिफाइन करना है और यहाँ पे हमने जेंडर लिखना है। तो यहाँ पे मैं जेंडर कर देता हूँ इसको। तो चलिए यहाँ पे आ, इसको वन कर देते हैं। कुछ भी आप यहाँ पे टाइप कर देते हैं, कर सकते हैं, क्योंकि इसका जो सारा डेटा है वो हमारा बेसिकली जेसन फाइल से ही असेस होगा। तो अब हमने इसकी जो है कंस्ट्रेंट्स ऐड करने हैं। तो सिंपली मैं यहाँ पे सारे कंस्ट्रेंट नहीं ऐड करूँगा, जो भी मेरे पास मिसिंग कंस्ट्रेंट्स हैं वो डायरेक्टली मैं यहाँ से ऐड कर देता हूँ, ताकि मैं जो मेन फोकस है वो आपका जेसन फाइल का जो डेटा है वो किस तरीके तरीके से असेस करते हैं उसकी ओर ध्यान दूँ। तो चलिए अब फ्रेंड्स Students हमने यहाँ पे जो ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है वो बना दिया है। अब हमारा जो नेक्स्ट स्टेप है, जो भी हमारी यहाँ पे जैसन की फाइल है उसमें से जो जो आप असेस करना चाहते हैं उसकी एक स्ट्रक्चर आपको तैयार करनी पड़ेगी। जैसे यहाँ पे सबसे पहले फर्स्ट नेम है, उसके बाद में यहाँ पे लास्ट नेम है, जेंडर है, एज है, ये चार चीज़ें हम असेस करना चाहते हैं। तो इसको मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ इस जैसन फाइल से। अब मैंने एक्स कोड के अंदर जाना है और यहाँ पे एक क्लास क्रिएट करनी है। तो क्लास क्रिएट करने के लिए यहाँ पे सबसे पहले आ, एक नई फाइल क्रिएट करेंगे। तो नई फाइल क्रिएट करने के लिए एक स्विफ्ट फाइल हम क्रिएट करने की कोशिश करेंगे और इस स्विफ्ट फाइल का नेम जो है वो मैं लिख देता हूँ पर्सन, क्योंकि एक पर्सन नाम की मैं क्लास जो है वो क्रिएट करने वाला हूँ ताकि उसके अंदर जो डेटा है वो हमारा जैसन फाइल से जैसे ही रिटर्न हो उसके अंदर हम सेव करवा पाएँ। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ जो भी मैंने वहाँ से कॉपी किया। तो इसी तरीके की जो स्ट्रक्चर है वो यहाँ पे हम क्रिएट करेंगे पर्सन। और अब हमने यहाँ पे सॉरी अब हमने यहाँ पे जो है आ, लिखना है लेट फर्स्ट नेम, और ये किस टाइप का होगा, स्ट्रिंग टाइप का होगा। ये मैंने आपके सामने इसलिए लिखा है ताकि आप जैसे जैसे स्ट्रक्चर बनती जाए आप देख पाएँ कि किस तरीके से आपने जो एट्रीब्यूट्स है स्ट्रक्चर्स के वो डिफाइन करने हैं। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ स्ट्रिंग। अब हमने यहाँ पे लेट जेंडर और इसको भी कर देते हैं स्ट्रिंग, और अब हमने यूज़ करना है एज और इसको हम लिखेंगे इंट। तो चलिए एक बात और आपने ध्यान में रखनी है, जिस तरीके से ये नेम है सेम नेम आपने इसके अकॉर्डिंगली रखना है। जो भी की आपकी जैसन फाइल के अंदर होगी उसी तरीके का नेम जो है आपने यूज़ करना है अपनी स्ट्रक्चर के अंदर। तो इसके अंदर कोई भी चेंजेस नहीं होनी चाहिए। तो चलिए मेरे पास जो क्लास है वो बन चुकी है पर्सन नाम की। अब हम इसको जो है अपनी कोडिंग के अंदर यूज़ करेंगे। तो चलिए view controller dot swift file के अंदर चलते हैं और यहाँ पे सबसे पहला काम जो है हमारा, हमने आईबी आउटलेट्स जो हैं वो क्रिएट करने हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मेन डॉट स्टोरी बोर्ड को मैं ओपन कर लेता हूँ। अब मैं यहाँ पे असिस्टेंट एडिटर के अंदर चलते हैं और इसको मैं थोड़ी विंडोज़ को जो है वो हाइड कर देता हूँ ताकि आपके देखने में आपको परेशानी ना हो। तो अब हमारा जो काम है वो आपने यहाँ पे ऑटोमेटिक और व्यू कंट्रोलर डॉट स्विफ्ट के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पे हम जो है आई बी आउटलेट्स क्रिएट करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे कंट्रोल की को प्रेस करते हैं और इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे। सॉरी, यहाँ से थोड़ा सा मुश्किल है तो चलिए यहाँ से कर लेते हैं। जहाँ पे वन लिखा है इसके ऊपर क्लिक करेंगे और कंट्रोल की को प्रेस करते हुए माउस को अपने जो view controller dot swift file है उसके ऊपर ड्रॉप करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे फर्स्ट नेम और इसको कनेक्ट करते हैं यहाँ पे। और इसी तरीके से सेकंड वाले को भी कंट्रोल की के थ्रू यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे लास्ट नेम, इसको भी कनेक्ट कर देते हैं। अब हम तीसरे को यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे और यहाँ पे लिख देते हैं एज। और चलिए चौथे को भी इसी तरीके से हम कंट्रोल की को प्रेस करते हुए यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं और यहाँ पे लिख देते हैं जेंडर और इसको मैं कनेक्ट कर देता हूँ। अब हमारे जो आईबी आउटलेट्स हैं वो बन चुके हैं। अब हमने जो है कोडिंग की तरफ ध्यान देना है। तो कोडिंग के लिए view controller dot swift file के अंदर चलते हैं और यहाँ पे एक फंक्शन क्रिएट करते हैं। तो इसके लिए मैं विंडोज़ को थोड़ा सा हाइड कर देता हूँ ताकि कोड आपको क्लियरली नज़र आ पाए। यहाँ पे एक फंक्शन क्रिएट करते हैं। फंक्शन का नेम होगा फेच डेटा। कोई भी नेम आप रख सकते हैं फंक्शन का। इसी फंक्शन नेम को हम असेस करेंगे व्यू डिड लोड के अंदर। और यहाँ पे सबसे पहले गार्ड स्टेटमेंट यूज़ करते हैं ताकि हम यूआरएल जो है वो यहाँ पे असेस कर पाएँ। गार्ड स्टेटमेंट जो है आपकी जो एप्लीकेशन है उसको क्रैश नहीं करने देती। तो यहाँ पे डबल कोट के अंदर यही यूआरएल लिखेंगे जो हमारा जैसन का यूआरएल है, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ और इसको जो है यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। तो अब हमारा जो नेक्स्ट स्टेप है, इस अगर इस यूआरएल में कोई गड़बड़ी है तो यहाँ पे एल्स के अंदर हम रिटर्न करेंगे ताकि हमारी जो एप्लीकेशन है वो क्रैश ना हो पाए। अब हम यूआरएल सेशन के थ्रू जब भी आपने सर्वर से जो जैसन की फ़ाइल है वो असेस करनी है या फिर कोई वेब एपीआई को असेस करना है तो आपको एक डेटा टास्क जो है वो क्रिएट करनी पड़ेगी, यू, जो आप यूआरएल सेशन के थ्रू जो है क्रिएट कर पाएंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे URL session dot share dot data task और यहाँ पे जो है विद यूआरएल कहाँ से आएगा, जो अभी हमने ऊपर डिफाइन किया है। यहाँ पे जो यूआरएल वेरिएबल यूज़ किया था उसी को हमने यहाँ पे यूज़ करना है। अब हम यहाँ पे जो है इसका आ, जो क्लाउज़र है वो यूज़ करेंगे। जैसे ही कोई सर्वर के साथ कम्युनिकेशन क्रिएट होती है तो यहाँ पे तीन हमारे पास एलिमेंट्स निकल के आते हैं। सबसे पहले है डेटा और उसके बाद में रिस्पॉन्स, जो भी रिस्पॉन्स आएगा, और एरर। तो ये तीनों चीज़ें जो है सर्वर हमें देगा, इन्हीं इन्हीं को हम यूज़ करेंगे डेटा को असेस करने के लिए। तो चलिए यहाँ पे सबसे पहले हमने चेक करवाना है क्या डेटा जो हमारे पास रिटर्न हुआ है वो ओके डेटा है। ओके डेटा का मतलब उसमें कोई ना कोई डेटा अवेलेबल है, अगर तो है तो तभी हम आगे चलेंगे, नहीं तो हम यहाँ पे रिटर्न स्टेटमेंट को यूज़ करेंगे ताकि हमारी जो एप्लीकेशन है वो क्रैश ना हो पाए। तो इस रिटर्न को हम इसके अंदर लिखेंगे, एल्स लिख देते हैं यहाँ पे एल्स, और यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं रिटर्न। अब हमारा जो नेक्स्ट स्टेप है वो है हमने डू, जो डू स्टेटमेंट है वो डू कैच जो हमारे पास एक स्टेटमेंट होती है जिससे हम एरर को पकड़ सकते हैं। अगर डू के अंदर कोई एरर आती है तो कैच वाला ब्लॉक जो है वो एग्जीक्यूट होगा, वो यहाँ पे यूज़ करेंगे डू, और यहाँ पे लिख देते हैं और यहाँ पे लिख देते हैं कैच। तो कैच के अंदर हमने सिंपली प्रिंट करना है एरर अकर्ड। तो चलिए अब डू के अंदर जो कोडिंग करनी है वो आपको बताते हैं कैसे करनी है। और एक बात और आपको मैं बता दूं, जहाँ पे जो आपने ये यूआरएल जो सेशन यूज़ किया है, आ, इसको मैं थोड़ा सा आगे कर देता हूँ टैब प्रेस करके, ताकि कोड आप प्रॉपरली देख पाएँ क्या चल रहा है कोड में। तो चलिए यहाँ पे इसको डू को यहाँ पे आगे कर देते हैं थोड़ा सा, और डू के अंदर हमने कोडिंग करनी है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं डू की जो जो हमारा यूआरएल सेशन का क्लाउज़र है वो यहाँ पे बंद हुआ है, और इसके बाद जो है हमने इसको रिज्यूम भी करना है। तो चलिए इसको रिज्यूम कर देते हैं। इस यूआरएल सेशन के अंदर जो हमने डेटा टास्क क्रिएट की थी उसको रिज्यूम कर देते हैं। अब हमने डू के अंदर कोडिंग करनी है, तो डू के अंदर कोडिंग करने के लिए यहाँ पे लिखेंगे सबसे पहले यहाँ पे लिख देते हैं लेट पर्सन, जो भी हमारे पास डेटा रिटर्न होगा उसको हम पर्सन के अंदर यूज़ करेंगे जेसन डिकोडर, और इसके अंदर जो डिकोड वाला मेथड है वो यूज़ करेंगे। और यहाँ पे लिखेंगे हमारी जो क्लास का नेम है पर्सन डॉट सेल्फ। और चलिए अब हमने जो डेटा है वो कहाँ से लेना है, ओके डेटा से लेना है। जो ओके डेटा हमने यहाँ पे डिफाइन किया है, और इससे क्योंकि हमने जो डेटा हमारे पास अवेलेबल है उसको हम कन्वर्ट करेंगे प्रॉपरली एक स्ट्रक्चर के अंदर, क्योंकि जो जैसन फॉर्मेट है वो डायरेक्टली हम स्ट्रक्चर के अंदर सेव नहीं करवा सकते हैं, इसलिए हम उसको जो है कन्वर्ट करेंगे जैसन डिकोडर के थ्रू। तो अब हमारे पास यहाँ पे ओके डेटा से डेटा जो है पर्सन के अंदर जाएगा। अब हमने जो नेक्स्ट स्टेप करना है यहाँ पे देख लेते हैं क्या आ रहा है। ओके, जो हमारे पास क्लास है वो कोडेबल होनी चाहिए। तो यहाँ पे जो पर्सन डॉट स्विफ्ट के अंदर जो पर्सन क्लास है इसको कोडेबल कर देते हैं। ये चीज़ मैं थोड़ी सी आपको बताना भूल गया, जब भी आपने जैसन फॉर्मेट को स्ट्रक्चर के अंदर कन्वर्ट करना है तो आपकी जो स्ट्रक्चर है वो कोडेबल होनी चाहिए। ये एक प्रोटोकॉल है जिसके थ्रू हम जैसन का जो डेटा है वो प्रॉपरली स्ट्रक्चर के अंदर जो है फॉर्मेट कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हमने कर दिया है, इसको सेव कर देते हैं एक बार। मेन डॉट स्टोरी बोर्ड को भी सेव कर देते हैं और इसी तरीके से पर्सन डॉट स्विफ्ट फाइल को भी हम सेव कर लेते हैं। चलिए व्यू कंट्रोलर के अंदर चलते हैं। अब हम देखते हैं यहाँ पे ये अभी हमारा हट जाएगा, हम आगे फर्दर मूव करते हैं। और यहाँ पे हमने डिस्पैच जो हमारा सॉरी इसको मैं हाइड कर देता हूँ इस विंडो को। तो चलिए डिस्पैच यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ क्या यूज़ करने वाला हूँ। तो dispatch queue dot main dot async एक मेथड है जिसको हम यूज़ करेंगे जब भी आपने किसी बैकग्राउंड थ्रेड में से किसी मेन थ्रेड के अंदर चेंजेस करनी हो तो आपको इस मेथड की यूज़ पड़ती है, यूज़ करना पड़ता है ये मेथड असिंक। तो ये बेसिकली किसके थ्रू हम कॉल करते हैं, डिस्पैच क्यू डॉट मेन के थ्रू। तो चलिए यहाँ पे इसी को हम यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ डिस्पैच क्यू डॉट और उसके बाद में लिखेंगे यहाँ पे मेन डॉट असिंक और इसके अंदर हमने क्या करना है, इसके अंदर हमने जो भी हमारे आईबी आउटलेट्स थे, यहाँ पे हमने जो आईबी आउटलेट्स हैं इनको हमने सेट करना है। तो चलिए यहाँ पे सेल्फ के थ्रू हम यूज़ करेंगे इनको। First name dot text property को सेट करेंगे, कहाँ से आएगी, पर्सन से आएगी, कौन सा उसका एट्रीब्यूट होगा फर्स्ट नेम। इसी तरीके से self dot last name dot text और ये कहाँ से आएगा, पर्सन से आएगा डॉट लास्ट नेम। इसी तरीके से self dot age dot text कहाँ से आएगा, पर्सन जो हमारी स्ट्रक्चर क्रिएट की है हमने, जो डेटा जैसन का कन्वर्ट किया है उसी के थ्रू आएगा। और इसी तरीके से self dot gender is equal dot text is equal to person dot gender. तो चलिए ये हमारा जो dispatch queue dot main dot async method है वो हमने यहाँ पे यूज़ किया है। तो इसको हम कन्वर्ट कर लेते हैं एज क्योंकि हमारी इंटीजर में है तो इसको हम स्ट्रिंग में कन्वर्ट करेंगे। तो चलिए यहाँ पे स्ट्रिंग मेथड के थ्रू इसको कन्वर्ट कर लेते हैं इंटीजर से स्ट्रिंग में। तो यहाँ पे जो एक और चीज़ हमने यूज़ करनी थी वो थी यहाँ पे जो हमारा पर्सन डॉट स्विफ्ट फाइल है। चलिए यहाँ पे एक इनिशियलाइज़र खुद से क्रिएट कर लेते हैं विदाउट पैरामीटर वाला। वैसे तो स्ट्रक्चर के अंदर अपने आप बन जाता है, मगर यहाँ पे हम ऐड कर देते हैं, कोई बात नहीं। इसको मैं सभी को जो है ब्लैंक कर देता हूँ और यहाँ पे जो एज है इसकी एज जो है वो ज़ीरो कर देते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स स्टूडेंट, यहाँ पे जो है मैंने जो इनिशियलाइज़र है वो भी क्रिएट कर दिया है। अगर मैं कोडिंग की तरफ आपको दिखाऊं तो कोडिंग भी मैंने कर दी है, काफ़ी इजी कोडिंग है। सबसे पहले मैं एक बार फिर से आपको बता देता हूं, यहाँ पे हर एक यूआई एलिमेंट का आपने आईबी आउटलेट क्रिएट करना है, उसके बाद में एक मेथड क्रिएट करना है फेच डेटा नाम का, यूआरएल सेट करना है जो भी आपका जैसन का यूआरएल होगा, और यूआरएल सेशन के थ्रू एक डेटा टास्क को क्रिएट करना है। फिर हमने उससे डेटा रिटर्न करवाना है और डेटा को प्रॉपरली जो है एक स्ट्रक्चर फॉर्मेट के अंदर जैसन डिकोडर के थ्रू कन्वर्ट करना है और डिस्पैच क्यू, ताकि हम जो हमारा ये वाला थ्रेड है इसके थ्रू मेन थ्रेड के अंदर चेंजेस करनी है। तो ये हमने हर एक आईबी आउटलेट को जो है उसकी टेक्स्ट प्रॉपर्टी को असेस करके उसको सेट करना है और डेटा टास्क को यहाँ पे मैंने रिज्यूम किया है। तो चलिए अब हम क्या करते हैं, एक बार इस एग्जाम्पल को रन करके देखते हैं क्या ये प्रॉपरली वर्क करती है। तो यहाँ पे मेरा जो सिमुलेटर है उसके अंदर जो ये वाली ऐप है वो इंस्टॉल हो चुकी है। तो फ्रेंड्स स्टूडेंट यहाँ पे आप देख पा रहे हैं डेटा जो है क्यों यहाँ पे डिस्प्ले नहीं हुआ, क्योंकि हमने जो फेच डेटा नाम का मेथड था वो यहाँ पे हमने व्यू डिड लोड के अंदर इसको कॉल नहीं की। तो चलिए इसको कॉल कर देते हैं, फिर से सेव करते हैं और इसको एक बार फिर से रन करके देखते हैं। अब हमारे पास अपडेटेड जो ऐप है वो इंस्टॉल हो चुकी है सिमुलेटर के अंदर। तो यहाँ पे जो डेटा है वो आप देख पा रहे हैं इंटरनेट के थ्रू, यहाँ पे मेरा वाईफाई जो है वो प्रॉपरली चल रहा है और इसी के थ्रू जो है मैंने डेटा जो है जैसन जो मेरी वेब सर्वर के ऊपर फाइल पड़ी है उससे डेटा को कैप्चर करवाया है। तो फ्रेंड्स Students, अगर आपको आज की बार, आज की वीडियो के बारे में नॉलेज मिल चुकी है कि किस तरीके से आप जैसन फाइल का डेटा जो है वो ऑनलाइन असेस कर सकते हैं और उसे कन्वर्ट कर सकते हैं जैसन डिकोडर के थ्रू, तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमें बताइए फर्दर वीडियो किस टॉपिक के रिलेटेड आप चाहते हैं। इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसी तरीके से हमारे साथ बने रहिए। Thanks friends for watching our videos.